दोस्तो माइस्कुल की स्फ्री कोर्स में आप सब का स्वागत है जहां पर आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं दो important terms को एक है is null and एक है is not null अब देखो नॉर्मली अभी तक की वीडियो में हम काफी सारे important operators, important clause या फिर important constraints को कवर कर चुक है और अगर हम constraint के विहाब पर ही बात करें तो is null and is not null भी एक important constraint है क्योंकि जब भी आपको data को filter करना होता है यह देखने के लिए कि इन में से सारे data में से कौन सा data accurate है और कौन सा data accurate नहीं है उसके विहाब पर कहने का मतलब कई बार क्या होता है कि हमारे पास data है database में हमारे पास 1000 लोग का data है अब उस 1000 लोग की data में से हमें यह देखना है कि किस data में एक आत field blank है for an example मान लो कि किसी में नाम नहीं आ रखा है किसी में मान लो कि age नहीं आ रखी है किसी मान लो salary नहीं आ रखा है तो इस तरीके से अगर किसी भी field में blank data है यानि किसी भी एक column में blank data है और हमार पास 100-200-1000 लोग का data है उन में से अगर हमें उसे filter करना है तो वो हम कैसे करेंगे उसके लिए हम यूज करते हैं या पर is null या फिर is not null operator का तो यह जो दोनों ही constants है is null and is not null यह दोनों ही important है जब भी आप projects या practicals कर रहे होंगे तो उनमें आपको इनका यूज देखने को मिलेगा तो एक बात तो किलिए रहे कि जो वीडियो ही आपके लिए full of information होने वाला है आपसे बस इतने से request है कि अगर ही वीडियो आपको useful and informative लगे तो please वीडियो को like और share जरू करें तो बिना किस देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को तो नॉर्मल ध्यान देते computer screen पर जहां पर आप देख पार हो कि मेरे पास एक अच्छा खासा data है लगभग 20 से 25 लोग का अब यहां पर महरे पास ID भी है नेम भी है एज भी है department है और sales है अब अगर आप नीचे ध्यान दो तो आप देखो गिप 121 122 and 123 का जो नाम है वो यहां mention नहीं है और यहां पर क्यारन नन यानि कि यहां पर कोई भी value नहीं दी गई है इसके साथ ही अगर आप department देखो तो 131 132 133 का जो data वो यहां पर नहीं है तो अब यहां पर होता क्या है कि अगर हमारे पास बहुत सारे लोग का data है हजार लोग का data है तो एक एक करके तो हम नहीं देखेंगे वहां पर हम क्या करेंगे कि हम इस नल keyword का use करेंगे जिसके वहाब पर हम एक ही बार में पूरे data को filter कर लेंगे और easily पता कर पाएंगे क कौन कौन सा data यहां पर missing है अब इसका syntax कैसे work करता है तो सबसे पहले हमें लिखना है select keyword फर जिन जिन columns को filter करना चाहरे है वह हम लिखेंगे column name उसके बाद हम लिखेंगे from table name and where clouds को mention करके जो भी column है उसके आगे लिखेंगे is not तो यह एक syntax है और यह जादा अच्छे से आपको तब के लिए रहोगा जब हम बिल्कुल practically इसे करके देखेंगे तो सबसे पहले आपको करना क्या है आपको जो भी जैंप है उसका control panel आपको open करना है and apache and mysql को यहां से start कर लेना है इसके बाद simply आपका mysql workbench को आपको open कर लेना है तो यहां पर mysql workbench है इस पर double tap करके आपको इसे open कर लेना है and normally मैंने यहां पर अभी इसे open कर रहा है इसलाल मैं क्या करता हूं कि इसे बिल्कुल blank कर देता हूं मैं यहां पर लिखता हूं use employee अब use employee लिखेंगे execute करेंगे तो आप देखो कि यहां पर employ वाला block है वो यहां पर active हो गया है and यहां पर हमने जितने अब मुझे क्या करना है कि मुझे यहां पर कौन से वाले टेबल को preview करना है तो मैं यहां पर आउंगा and मैं यहां पर लिखूंगा select all data from कहां से हमें select करना है employee वाला जो डेटाबेस है उसको मुझे target करना है तो select all data from employee database के sales data table को तो यहां पर हमने यह लिखा हम करेंगे execute and आप देखो कि पूरी की position table है वो यहां पर आ जाती है जो कि on screen आप देख पार हो अगर इसमें कुछी fields को आपको target करना है तो मैंने पहले भी बताया हुआ है previous videos में तो सिर्व आप उन्ही columns को लिखो जैसे मैं आप लिखता हूं ने कुमा करेंगे and में लिख दूँआ है and में लिख दूँआ sales और मैं यहां पर execute करूँगा तो सिर्फ मेरे पास से 3 blocks आएंगे name and sales और अगर पूरा data चाहिए तो simply हमें क्या देना होता है metric का symbol जिसे में star भी बोलते है multiplication का symbol भी बोलते है आपका पूरा data यहां पर आ जाएगा अब यहां पर वेरे पास task है कि मुझे यह देखना है कि कि किन किन का नाम यहां पर blank है यानि missing है तो यहां पर आप notice करो तो आपको ऐसे नजर नहीं आएगा आपको drag करते हूं नीचे आ यहां पर filter करना है तो मुझे data को करना है नाम के भी हाप पर तो मैंने आप लिखा कि वेर ने जहां पर जो नाम है अगर वो है is null यानि कि जो नाम बाला block है अगर वो null है यानि कि वो खाली है तो is null क्या है हमारा keyword है हमें execute करेंगे तो अब यहां पर एक ही बार में वो सभी fields आ जाएंगे जहां पर नाम जो है वो missing है तो यहां पर मैं इसली बता सकता हूं कि 121, 122 & 123 यह जो तीन ाइडीज है इनका नाम यहां पर missing है इसके साथ ही माल लोग कि अगर मुझे चेक करना है कि कि किन किन का department missing है तो यहां पर आए and यहां पर मैं लिखा department इस तरह से and यहा पर missing है एक कपिल का एक राधा का एक दिक्षा का इसके साथ ही अगर मालो मुझे चेक करना है कि क्या किसी की age भी missing है तो मैं लिखूंगा age and यहां पर execute तो आप देखोगे सीधा सीधा यहां पर ages आगे तो इस तरीके से हम one by one चीजों को filter कर सकते हैं अब आपके mind में question आ रह में filter नहीं कर सकते यानि कि मुझे यह देखना है कि पूरी table में कहां कहां पर null values है चाहे वो name हो age हो department हो तो वो कैसे आएगा तो यहां पर हम यूज करेंगे एक और operator का जो कि है और operator एंड आपको याद होगा previous वीडियो में हमने end operator और और operator के बारे में सीखा तो यहां पर हम यूज करने वाले और operator को अब देखो कैसे सबसे पहले हमने where लिखा and यहां पर लिखेंगे कि name is null इतना लिखा मैं करूँआ execute तो name वाला data आ गया अब मैं यहां पर बोलूँआ कि मुझे एक और condition डालनी है तो condition क्या है मैंने यहां पर लिखा और और से क्या करेंगे हम दूसरी logic को यह दूसरी condition को add कर सकते हैं तो मैं लिखा और जो age है अगर वो भी है is null मैंने execute किया तो अब यहां पर age वाला data भी आ जाएगा यहां पर जो सुनीता है सुधा है और राम है इन तिनों की age missing है फिर एक और condition डालनी है तो मैं यहां पर missing है एक लक्षमन का भरत का और यहां पर हमने लिखा और जो department है वो अगर है इस नल इतना हमने लिखा और हम करेंगे execute तो आप देखोगे यहां पर जिन जिन का जो data है चाहे वो किसी भी हाँ पर missing है कोई भी ID जैसे मैं बात करूँ 121 से लेके 128 तक कर यहां पर ब्लॉक आप देते हैं इस तरह से आप थोड़ा और बैटर लिसको देख सकते हैं मैं इसको थोड़ा से यहां पर नीचे कर देता हूं आपको data अच्छे से नजर आ जाएगा तो आप यहां देख सकते हो कि हमने लिखा select star from employee.sales data यानि कि select all data from employee database के sales data में से and यहां पर where name is null और age is null और sales is null और department is null तो इन चारो columns को मैंने filter कर दिया और on इसके आप देख पा रहे हो कि इनके भिहाप पर जितनी भी null values वो हमारे सामने आ जाते हैं तो अगर आप multiple columns को यहां पर apply करना चाहते हैं इस नल में तो आप इस तरह से कर सकते हैं और भी basis पे अगर हम apply करना होता है जिसे मानलो पर एक चीज़ को और बात कर लेते हैं कि यह मेरे पास वो data है जहां पर कोई ना कोई value खा लिए अब मानलो मुझे वो data देखना है जिसमें सारे के सारे fields mention है यानि कि कोई भी data missing नहीं है यानि कि proper accurate data जो है मुझे बस वो देखना है तो अगर मुझे वो data देखना है मैं यहा दो डेटा दिखाओ जहां पर सारी के सारी values फिल है तो अगर मैं यहां लिखूंगा कि where name is not null where name is not null तो आप यहां देखो कि वो सभी नाम आ रहे हैं जिनमें कोई भी null value यहां पर नहीं है यानि कि जो data पूरा-पूरा भरा हुआ है सिर्फ वो आ रहा है लेकिन अगर हम age के भी हाँ पर देखे तो null value वाला block आ रहा है department वे भी आ रहा है और यहां पर तो क्या यहां पर भी अगर मुझे सभी fields को target करना है तो क्या मैं और operator यूज़ करूंगा तो जवाब होगा नहीं देखो और का मतलब होता है या तो यह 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 और इसमें भी और इसमें भी तो यहां पर जो मैं बोल रहा हूं हिंदी में क्या बोल रहा हूं और जब हम और की बात करते हैं तो यहां पर कौनसा operator यूज़ करते हैं end operator तो हम यहां पर लिखेंगे end operator पहले हमने और operator लगा था अब हम क्या लगा रहें end operator तो इसे मैं capital में देता हूं आप पे स्मॉल केटल जैसे चब वैसे लिख सकते हो तो मैं लिखा and age is not null अब मैं इतना लिखता हूं और मैं करता हूं फिल्टर तो आप देखो कि जो age वाला block है वो भी यहां पर अब कैसे आ रहा है कि यहां पर not null है यानि कि जो null वाली वो यहां से हट गई है अगर मैं end की जगह यहां पर और यूज करता तो आप यहां पर देखो कि दोनों में से एक में मुझे null value शो कर रहा है या तो नाम में या फिर age में तो यहां पर और operator यूज नहीं करेंगे आप देखो नाम में भी कोई null values नहीं है age में भी कोई null block नहीं है and department में भी कोई null block नहीं है अब यहां पर हमारे पास sales में दो null values है 127 128 तो यह data मुझे नहीं देखना मेरे इस record में तो मैं यहां पर बोल रहा हूं and जो sales है वह भी वह वाला data दिखा हो जिसमें सारे blocks भरे हुए तो मैं इसे execute करूँ आप देखो कि 127 128 यहां से हट गया तो अब हमारे पास सिर्फ वह data आ रहा है जिसमें सारे blocks भरे हुए जो missing data वाले blocks थे हैं वह किसमें देख रहे थे is null में और यहां पर हम देख कौन सा data रहे हैं जो कि हमारे पस proper data भरा हुआ है proper accurate data यहां पर filled है वह यहां पर हम देख रहे हैं तो इसके लिए हम यहां पर use कर करने के लिए वह आपको समझ में आ गया होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगाए तो प्लीज इस वीडियो को like करें share करें साथी comment करके अपना feedback जरूर दें मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thank you